प्यारे बच्चों, नमस्कार। हिंदी की क्लास में आप सभी का स्वागत है। हम बेटा अपनी दस मात्राएँ कर चुके हैं। आज हम उन्हीं मात्राओं के शब्दों में से थोड़ा सा अभ्यास कार्य करेंगे। सबसे पहले देखिए, मैंने यहाँ पर एक हेडिंग लिखा है, इसको पढ़ते हैं हम। नीचे दिए गए शब्दों को पढ़ो। शब्दों में से औ और ए मात्रा के शब्दों पर घेरा लगाओ। आपने बेटा इस काम को अपनी हिंदी की कॉपी के ऊपर उतारना है और अगर आपको बेटा ये हेडिंग उतारने में थोड़ी सी अगर दिक्कत आए तो आप ये हेडिंग अपने पेरेंट्स से भी उतरवा सकते हैं, ओके? उसके बाद बेटा आपने पहले इन सभी शब्दों को अपनी हिंदी की कॉपी के ऊपर सुंदर सुंदर लिखाई में लिखना है, क्योंकि उसमें मैंने आपकी राइटिंग स्किल चेक करनी है। तो आप बहुत ही सुंदर लिखाई में अपनी कॉपी के ऊपर उतारेंगे। उसके बाद बेटा आपने इन सभी शब्दों को पढ़ते हुए, मतलब कि इनकी रीडिंग करते हुए बेटा मुझे वीडियो बनाकर एक व्हाट्सएप के ऊपर सेंड करनी है, जिसमें कि मैं आपकी रीडिंग स्किल देखूँगी, ओके? उसके बाद बेटा रीडिंग करने के बाद आपने इसका क्या करना है, आपने इन शब्दों में से अ मात्रा वाले और ए मात्रा वाले शब्दों के ऊपर घेरा लगाना है। कौन सी मात्रा वाले शब्द बेटा? अ मात्रा वाले शब्द और ए मात्रा वाले शब्द, ओके? उन पर आपने क्या लगाना है? उन पर आपने लगाना है घेरा, अर्थात सर्कल लगाना है उन पर। देखिए मैं आपको एक दो कर कर बताती हूँ। पहले आपने बेटा इनकी रीडिंग कर लेनी है, ओके? उसके बाद देखिए जब आप घेरा लगाने के लिए इनको पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे? मैं ह न त, मेहनत। अब इस शब्द में देखिए बेटा आपकी अ मात्रा या ए मात्रा इस शब्द के ऊपर है नहीं है, तो हम इस शब्द के ऊपर घेरा नहीं लगाएँगे। आगे देखिए बा दा म, बादाम। अब इस शब्द में भी आपकी अ और ए मात्रा नहीं है, तो इस शब्द के ऊपर भी हम घेरा नहीं लगाएँगे। अगला शब्द देखिए बेटा, शौक, शौक। अब इस शब्द में देखिए बेटा आपकी अ की मात्रा आ गई है, तो आप क्या करेंगे, इस शब्द के ऊपर बेटा आप इस तरह से छोटा सा घेरा लगाएँगे। आपने ज्यादा बड़ा घेरा नहीं लगाना बेटा, ओके? सफाई से आपने सुंदर सा घेरा लगाना है ताकि आपका जो घेरा है वो दूसरे शब्दों को टच ना करे। तो आप जिस शब्द के ऊपर घेरा लगा रहे हैं सिर्फ उसी के ऊपर ही आपका घेरा हो। तो ये हो गया हमारा शब्द अ मात्रा वाला। इसके बाद शब्द कु त र, कुतर। अब इसमें भी हमारी अ और ए मात्रा नहीं है, तो हम इस शब्द के ऊपर भी घेरा नहीं लगाएँगे। इस तरह से बेटा आप एक एक शब्द को चेक करेंगे और जो शब्द आपके अ और ए मात्रा के होंगे उन पर आपने क्या लगाना है, घेरा, और बाकी के शब्दों को आपने छोड़ देना है, ओके? तो ये बेटा जो आज मैंने आपको अभ्यास कार्य दिया है, इसमें मैंने आपकी रीडिंग स्किल और राइटिंग स्किल दोनों चेक करनी है। तो आप प्लीज इसको बेटा बहुत ही सुंदर लिखाई में अपनी कॉपी के ऊपर उतारेंगे और फिर आपने इनकी रीडिंग करते हुए बेटा वीडियो बनाकर व्हाट्सएप के ऊपर सेंड करनी है। अगर अगर आपको बेटा हेडिंग उतारने में दिक्कत आ रही है तो ये हेडिंग आपके पेरेंट्स आपको उतार कर दे सकते हैं, बट इन शब्दों को आपने खुद से ही लिखना है, ओके बेटा? आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।